आज अभी यहीं से यारा शुरू करो असना मुस्कुराना क्योंकि जिन्दगी मिलेगी फिर ना दुबारा जीयों जीभरके जीयों जीभरके छोड भी दो अब दुख की बाते बीत गई है काली राते छोड भी दो अब दुख की बाते पीत गई है काली राते आया नया सबेरा जादो खुशियों को अब गले लगा लो क्योंकि जिन्दगी मिलेगी फिर ना दुबारा जीयों जीभरके जीयों जीभरके पता चलना चाहिए कि कुछ पागल लोगा है तो शुरू करते हैं आज का सेशन लेकिन हमेशा मैं जबी भी सेशन शुरू करता हूं इंट्रस्टिंग बनाने के लिए हमेशा स्टोरी के साथ ही शुरू करता हूं तो स्टोरी सुनेंग आप पता कि आपके आवाज में दम क्यों नहीं आ रहा बताओं नहीं ब्रेकफास की बात नहीं है सुनना चाहेंगे आपके आवाज में अभी दम क्यों नहीं है क्योंकि आपको लगता नहीं है कि आपके अंदर कुछ दम है आपको लगता ही नहीं है एक स्टोरी बहुत बार, बहुत बार मैंने meet and greet में, फैर कहा कहा सुनाई है, तो वो स्टोरी सबसे पहले वो सुनते हैं, फिर दूसरी स्टोरी सुनेंगे, राइट? जितनी भी स्टोरी सुनाओंगो वो आपकी स्टोरी होगी, कभी मेरी होती थी, अब आपकी स्टोरी होए, सुनेंगे एक स्टोरी ऐसी से आपको लगे कि आपे दम क्यों नहीं है, तो अभी भी ना बोल नहीं रहा कोई लगी निया दम है केते एक शेर को किसी ने पूछा कि तु जंगल का राजा क्यों है तु जंगल का राजा क्यों है ये बहुत पर स्टोरी सुनाई है और आज बंती है तु उसको पूछा तु जंगल का राजा क्यों है ते तेज नहीं भागता वो तो चीता है, सबसे भारी नहीं है, वो तो हाथी है, सबसे चलाक नहीं है, वो तो लोंबडी है, और सबसे उंचा नहीं है, वो जिराफ है, तो तू जंगल का राजा क्यूं है? तो शेर ने बोला, इनको लगता नहीं है, और मुझे लगता है, मैं इसलिए राजा हूँ, आप लगता नहीं है, आपको लगता ही नहीं है, कि आप शेर हो, है न, क्योंकि आप अपरी पहचान खो ही गए है, बहुत ही बढ़िया स्टोरी मेरे को, अभी दस दिन पहले मैंने स सुनीब आपको बतायता हूँ, स्टोरी सारी आपकी है, कि एक बार एक युद्ध हुआ, तो वहाँ एक सैनिक था, तो वो भ्योश हो गया, भाला लगा होगा, तो युद्ध खतम हुआ, तो वो जो सैनिक था, वो अपनी यादाश्थ भूल गया, उसको अपना नाम नहीं पता, पिता का नाम नहीं पता, माता का नाम नहीं पता, गाम का नाम नहीं पता, शहर का, टोटली फेड हो गया यहां से, समरितियों से सब उसके गायब हो गया, तो उन्होंने बोला है, रेक काम करो, इसको रथ के उपर, यहां किसी ट्रेन, समझो लेक ट्रेन के उपर एक जगह पे ट्रेन जहां नहीं रुक नी थी, वहां रुक गई, और सामने उसके गाम का नाम था उसने पढ़ा और उसको याद आ गया, वो भागा, ट्रेन से उतर के भागा, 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 सीध हाँ अपने गाम तक गया, अंदर अपने माता, पिता, सब को उसने एकनभ पहचा लेजा, सब लोग बड़े खुश हुए, किसकी समर्थी वापिस आ गई है, मोडल भी डा स्टोरी यह है, आप भी अपने समर्थी से भूले गुए है कि आप कौन हैं, अप भी अपने समर्थियों में भूल चुके हैं कि प्रमात्मा ने आपको पैदा ही क्यों किया ह आपका रोल, आपका गोल आप भी भूल चुके हैं इस इस आईरेनी आफ एवरी हुमन बिंग आप जितने लोग यहां बैठे हैं सब की आईरेनी यही है आईरेनी को बोलते है दुरभाग्य क्या है हमारा एक ही दुरभाग्य है कि हम अपनी कहीं न कहीं पहचान बोल गए है इस आप इमिज के अंदर अगर देखे तो लिखा है कि भीड का एक सामोहन है और ध्यान रखना जो भीड में रहते हैं वो भेड होके रह जाते है आप यहां पर देखें कि भेडों का जुंड है लेकिन शायद किसी को नजर ना आए यहां पर आप भी है इन भेडों के जुंड के अंदर यहां आप खड़े हैं देखें वो एक शेर है लेकिन अपनी पहचान भूल गया है तो आई बहुत से दुनिया में ऐसे लोगों को जानता हूँ व्यक्तिगत रूप से जिनके पास नौलेज बहुत है बहुत नौलेज है उनके पास बट उनकी नौलेज और उनका बैंक बैलेंस कहीं मैच कर नहीं रहा और सब लोगों को एकी बात लगती है कि मुझे सब पता है बोलो चाचा जी आपको सब पता है ना बोलतो चाचा जी, बिटा, जितनी तरी उमर नहीं न, उतरह से ज़दा एक्सपीरियस है, ये धूप में बाल नहीं सफेध हुए, बोलते हैं न लोग आपको, तो बोलतो चाचा जी, आपका बैंक बैले साफ के बालों के सफेधी के साथ मैच, नहीं कर रहा, नहीं कर रहा, I have लेंट वन थूह, if you really want to have big success into your life, in terms of money, if I talk, you have no choice, you have only one choice, you have to invest into the knowledge, आपके पस कोई रास्ता ही नहीं है, दूसरा, कोई दूसरा रास्ता ही नहीं मैं बता दूप, अगर आपको अमीर बनना है, पैसे कमाने है, जिंदगी अंधरी कच्छा रुतभा हासिल करना है, you have to invest into the knowledge, आपके पास कोई दूसरी चौइस ही नहीं में बता दूँ आपको, you have to invest in to the knowledge. जो आपने सीखा है, learn, then un-learn. क्योंकि जो आपने लर्न किया है आज से दो साल, चार साल पहले, वो आज की डिट में relevant नहीं है, बध़ी, दो-चार साल के छे महीने में, irrelevant हो जाता है, तो आपने जो सीखा है, उसको आपको un-learn करना पड़ेगा, और un-learn के बाद, re-learn. This is the philosophy, जो मैं हमेशा बिलीब करता हूँ, you have to learn, you have to un-learn, and then you have to re-learn. जो आपने जिन्दगी में नाच नहीं सकता, celebrate नहीं कर रहा, family के साथ time spend नहीं कर रहा, अपनी मन मर्जी से कुछ नहीं जी रहा, तो celebrate नहीं कर रहा, मैं आपको बना दूँ, हमारा purpose एक ही है, how you celebrate your life, प्रमात्मा ने आपको पैदा ही एक चीज़ के लिए किया है, सिर्फ एक चीज़ के लिए पैदा किया है, कि आप life को कितना अच्छे से celebrate करें, मेरे साथ रोज मुलाकात होती है, अभी मैं सीड़ियां लिफ्ट से आ रहा था, तो बाहर लॉबी में बैठा था, तो वो मेरी मुलाकात हो गई उसके साथ, उसने बोला एक संदेश दे देना इन सबको, अभी बोला उसने मेरे को, लेघा चाहेंगे वो जनेश, सीधा ताजा ताजा, अभी आदा गौंटा पहले ही सने मेरे को बहला, कि इनको बता दे ना भाई, सुनना चाहते है उसका संदेश, तो उसने बोला मेरे को परमात्मा ने आदा गंटा पहले, कि ये जो पार्टिस्मेंट साइन को बात बोलना, कि जब ये उपर आएंगे मेरे पास, उधर, तो मैं इसे ये नहीं पूछूंगा, कि पाप कितने किये थे, पूछूंगा नहीं, गुणा कितने किये, पूछूंगा नहीं, कितनी दारूपी थी, पूछूँगा नहीं, कि रहा येर मेरा दिल बहुत बड़ा है मैं कोई इस काम के लिए थोड़ी बैठा हूँ कि मैं ये हिसाब रखो, सिना साब ने कितने पाप किये कितने गुनाह किये, मैं इसके इसके लिए बैठा बूला नहीं ये ही नहीं किया सेब, सब कुछ किया, ये नहीं किया राइट, तो वहाँ जाके ये ना बोलना, सबसे पहले तो फिनाशल फ्रीडम होनी चाहिए यार, अगर आपके पास फिनाशल फ्रीडम नहीं है तो आप भूल जाएए जिदगी के अंदर आपका भी सेलिबरेट कर पाएंगे, कभी ने सेलिबरेट कर पाएंगे ये कड़वा सत्य है, कड़वा सत्य है ये जीवन का, और मुझे उन लोगों से बड़ी ही धया आती है उन लोगों की उपर जो कहते हैं, पैसे में क्या रखा है, मोहमाया में क्या रखा है और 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 भी विद्वान है, कहते हैं, सिकंदर भी खाली हाथ आया था, सिकंदर भी खाली हाथ गया था अच्छा, सिकंदर खाली हाथ आया था, खाली हाथ गया था, बीच में जो करके गया था, वो उसका क्या? वो भी बोलो, खाली हाथ आया था, खाली हाथ गया था, और बीच की स्टोडी भूल गए? नहीं सर, आप देखो कि आप किसी इसके लिए बने हो, मैं कंसल्टेशन देता हूं नो लोगों को, 99.9% लोग मेरे 23 साल के थिहास में, एक भी बंदा मेरे को शायद याद नहीं ऐसा मिला हो, जिसने ये पूछा हो, कि सर पहले ये तो बाद में बताना मेरे को, कि मेरी क्या है पत्रीके अंदर, बर ये बताओ जार कि मेरा रोल और गोल क्या है, मैं जॉप के लिए बना हो कि बिजनस ये किसी ने आज तक नहीं पूछा, और मैं सबसे पहले यहि उसको बताता हूं कि भईया तू पहले ये देख ले कि तू जौप के लिए बना है कि बिजनस के बना है ऐसे तो नहीं कि बस चला जा रहा है, चला जा रहा है, प्रमात्मा ने टिकेट दी ती तेरे को पैदा होते वह तरी चड़ी में टिकेट डालके डाली थी Bombay की, और तू पटना की ट्रेन में बैठके मजे ले रहा है, पहुचेगा ही नहीं कभी Bombay, तो सब की टिकेट अलग अ यह तो आपको देखना है, आपकी टिकेट कहां की कटी है, तो नहीं बैठके है, और 80% population across the world, they are into the wrong train, I tell you, that is the one reason they never enjoy their life, they are into the wrong professions, that is the one reason they never never achieve that kind of celebration into your life, because they are into the wrong bus, बस कर रहे हैं, क्यो, पिता जी ने बोला, पिता जी का बिसनस है, बस किये जाओ, किये जाओ, किये जाओ, किये आपके साथ, आपके साथ, आपके साथ, आपके D number की, D number का मतलब, that is your driver number, driver number का मतलब होता है, जो आपकी पहली date होती है, जिस date को पैदा हुए, that is your driver number, जैसे मैं 13 तरीक को पैदा हुआ, तो मेरा driver क्या बनेगा, 13, 13 का मतलब हो गया, that is equal to 4, then it comes C number, C मतलब conductor number, conductor number होता है, जो आपका date, month और year, date, month और year, इन सब अंकों का अगर total करेंगे, तो आपका conductor number निकल के आएगा, तो देखते हैं, date, month और year का total कीजिए, 1 प्लस 3, 4, 4 प्लस 0, प्लस 2, 6, 6 प्लस 1, 7, 7 प्लस 9, 16, 16, 16 प्लस 6, 22, 22 प्लस 7, 20, 29, so total 29, 29 का मतलब हो गया, 2 प्लस 9, that is equal to 11, and that is equal to 2, 2, तो मेरा conductor number क्या निकल के आया, 2, अब कुवा number क्या होता है, जो आपका year of birth है, पहले उसको लिखते हैं, 1967, अब 1967 का अगर total करें, 9, 1, 10, 16, 7, 23, 23 का मतलब हो गया, 5, 23 is equal to 5, it is not the कुवा number, कुवा number क्या है, जो भी आपका year of birth है, इसका सब का आप total कीजिए, जो number निकल के आता है, अगर आप male है, if you are a male, then 11 में से उसको आप minus कर दीजिए, 11 minus 5, that is equal to 6, यह मेरा कुवा number है for the male, now, 1967 को female भी पैदा हुई होई होगी बहुत, तो 1967 में अगर female पैदा हुई है, तो उसका भी यह total तो सेम ही आएगा, पाँच, लेकिन अगर वो female है, तो female का formula क्या है, जो भी आपका year of birth है, उसके अंदर आपको 4, add कर देने हैं, 5 plus 4, that is equal to 9, अब ध्यान से सोचिए, तीनों में सारे important है, पट सबसे important क्या है, driver यह conductor, driver is always more important than the conductor, example, suppose किजे, कि driver, संत्पुशन जी न, ठीक पहचाना सर, संत्पुशन जी, मान लिजे driver जो है, वो दारूप किया रहे, और conductor बिल्कुल ठीक हो, कितनी भी टिकेट बाटे, बट अगर driver ने दारूपी है, तो कहीं पर भी गाड़ी ठोक सकता है, it means driver is more important in the bus than the conductor, right, no driver is very good, बट अरूपी के आजए, बोले आज तो मैं टिकेट ही नहीं बाटूँगा, seat बाटूँगा, तो भी problem, कि driver बस चला रहा है, बट पीछे से पैसे नहीं आरे, passenger पर्शान हो रहे है, बट connector इंपॉर्टे, अब दोनों ठीक है, अगले दिन cleaner गाड़ी को साफ ना करे, एक दिन नहीं होगी, दो दिन नहीं होगी, तो बात बनेगे, तीसरे दिन, अगर cleaner गाड़ी को साफ ना करे, पैसा बचा के आज तक कोई अमीर नहीं बन पाया, पैसा बचा के आज तक दुनिया में एक भी example नहीं है, कोई अमीर बन गया हो, पैसा इंवेस्ट करके ही सब लोग अमीर बने हैं, यार, इस spend की की कीमत 5000 रुपया है, कोई खर्च नहीं कर सकता, जब मैं उस training program में था, तो उसने बुला, सर, इसकी photo कीचलो, ये इंडिया में नहीं मिलता है, ये सिंगापूर से आता है, उसने पे 10,000 रुपय का पैन था, अभी सस्ता हो गया है, तो मैंने सोचा है, मैं जब training program करूँगा ना, तो I will use this pen, because it is a very small thing, अगर मैं ऐसा पैन यूज करो 10 रुपय वाल आप से बहुत बड़े आपके लिए हो सकते हैं, बड़ा चोटा सा चीज, बड़ा दो को सबको वहां बैठे भी नजर आ रहा होगा, because I have invested, now, अगर आपकी ये diamond की line पूरी हो रही है, जिसमें 4 भी आता है, 3 भी आता है, और 8 भी आता है, तो इस line को मैं बोलता हूँ, thought plane, thought plane का मत मतलब सोचने की पापर बढ़ी ही जबर्दस, अगर मैं इसको और emphatically समझाओं तो मैं बोलूगा, जहां से आम लोग, दूसरे लोग, सधारन लोग, सोचना बंद करते हैं, ये लोग वहां से सोचना शुरू करते हैं, अगर आपका thought process बहुत ही strong है, तो आपको भाया कोई काम करना चाहिए, जिन्दगी के अंदर जो thought process के साथ जुड़ा हो, example, माली जी आपका thought process बड़ा strong है, for example, तो आप software बनाईए कुछ ना कुछ, इसका अवला आप जो software बनाएंगे, वो दूसरा बना ही नहीं पाएगा, लेकिन अपन क्या कर रहे हैं, बैंक के अंदर manager बने ह से आने वाले, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही power होगी, और के अंदर पावर्स आलसो, अपना profession अपने strength के साथ जोड़िए, अपने strong area के साथ उसको connect कीजीगा, जैसे कि मैंने 4-3-8 का बोले कि आप ऐसा काम कीजी जो आपके thought के साथ जुड़ा हुआ हूआ है, correct, now, किसी line में दो सब लोग देखिए कि जितने भी grids हैं, जितने भी line हैं, hypothetically, आपको समझाने के तरीके से ऐसा बोलते हैं, किसी भी line का ये प्रतिशत है, 33%, 33%, 33% या 33.3, 33.3, 33.3, 33.3, कितना हो गया, 100%, अगर आपके number 100% है, किसी भी line में, तो इसका मतलब वो plane आपका पूरा powerful है, उसके अं power पूरी, अगर किसी के अंदर दो number आते हैं, 4, 3, 8 में, 8, 1, 6 में, किसी में दो number आ गए, तो 66% number है, 66%, तो भी आपके number अच्छे हैं, मैं बोलूँगा, अगर दो number भी आपके आ जाएं, तो वो वाला जो plane है, वो समझी अभी भी आपका powerful है, है उसके अंदर जान, जैसे कि म गोल तो एक ही है न, कि जीवन कैसे हम अच्छे से सेलिब्रेट करें, and I strongly believe कि जैसे मेरा जीवन बदला पांसल पहले, शे सल पहले, पांसल पहले, तो पांसल पहले जीवन बदला तो सिरफ एक ही चीज से बदला, पूछिए क्या, मेरा विचार बदल गया, मेरा विचार bet on it, everything got changed, and I very strong believe कि जैसे आप अपना थौट चेंज करते हो, विचार चेंज करते हो, तो देख लेता है, जिन्दगी में बहुत अच्छा करना हो, तो बोलना कि सर आप जो पढ़ा रहे हो, मेरी किसी बात को यकीन मत कीजिएगा, सिरफ जानियेगा, अपलाई कीजिएगा, मानना मत मेरी किसी बात को, मैं जंटीचकर से, कई टीचर से मने निम्रा ओलोजी सीखी, तो जादा तर जो मेरे टीचर से उप्र disciplines करते थे, मैं बहुत सवाल पूछता है, तो कि मैं मानने को त्यार नहीं हो, किसी बात को, मैं जानने को राजी हो, यार, तो मैं जो भी आपको सिखाऊंगा अपने तजर्में से इसकाऊंगा और ये भी साथ बोलो कि मेरी किसी भी बात को मानना मत अप्लाई करना आपका जानना हो जाएगा ठीक है सर आज के लिए इतना ही उमेद करता हूँ कि आज का सेशन आपको जबर्दस लगा होगा फूब ज देखो ताली में जहान आगई अपने आपकी कल तक आपका माइंट सेटी लग हो जाएगा